कॉंग्रेस महासचीव और राजस्थान के प्रभारी अजय माकन ने गहलोत कैबिनेट विस्तार पर बड़ा बयान दिया है अजय माकन ने कहा है कि मुख्यमंद्री अशोक गहलोत की तबियत ठीक रहती तो कैबिनेट का विस्तार हो गया होता विदान सबा सतर से पहले ही कैबिनेट विस्तार राजनेतिक अन्यूक्तियां हो जाती फिलहाल इस पर अभी कोई फैसला नहीं लिया गया है सीम अशोक गहलोत की तबियत ठीक होने के बाद भी कुछ फैसले लिये जाएंगे माकर ने पुर्वडिप्ति सीम सचिन पाइलेट को लेकर भी बड़ी बात कही है माकर ने कहा है कि सचिन पाइलेट का राश्ट्री अस्तर पर क्या करना है यह हमारे लेवल से बाहर है यह सोनिया गांधी तैय करेंगी वह인 राज्जिय अस्तर पर क्या करना है वो हम कर देंगे इशारों में अज्यमाकर ने कहा है कि सब तय है पूरा रोड मैब तयार है कब क्या करना है कैसे करना है अगर मुख्यमंत्री की तब्यद ठीक होती है तो अब कैबिनेट विस्तार हो जाएगा वहीं बता दे की ठीक होने का इंतजार है उन्होंने कहा है कि कनहया या मेवानी की मुलाकात या उनके पार्टी में शामिल होने पर कोई जानकारी नहीं है माकन का कहना हैगी कैबिनेट अवस्तार के बाद जिला ध्यक्षो के नामों की गोशना की जाएगी बोड और कॉर्परेशन में भी न्यूक्तिया होगी माकन बोले पूरा लाइन ओफ एक्षन तै किया जाएगा आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी हमें कॉमेंट बॉक्स में लिखिये बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहे एस्पेन नाइन नियोस के साथ